अगर सही इरादे हैं तो हर कदम पर हन्मान जी मदद करते हैं अभी समय आम जो है वासमान छू रहा है बाई एक दिन दो देन आम है बाद खतम अब इस समय पढ़ी आम कवडिक भाव ये बिचारे देते हैं जो मर्जी म्यावे बजा दे इनको भी मादों को बाबा बंदर ही खलाएगा खुद खाएगा अब ये पूला मेरा जोला भर दिया देख रहा है तो ये सही बताओ ये जंगली है ये लंगड़ा है लंबा लंबा लंगड़ा कहा हो हो लेकिन हाँ है लगत तो है ये क्या डानी होईगा तीन ये हम दुनिया के दिखाईद है देखिए रमनीक सहाब ये हन्मान जी की जो ऐसे नहीं किरपा हो जी अगर बत्ते सुलगा लिया चंदा लगा लिया तो भगवान नहीं मिलेंगे पसीना बहाना पुड़ेगा ना पैसे से भगवान मिलेंगे ना चंदान से मिलेंगे मिलेंगे पसीने से खुर्टा मेरा भीग रहा है आपको मने दिखाया है ये देखो खुर्टा देख रहा है अब ये वेचारियस ने भले लोग हैं कहन बाबा जो समझ में आवे हम का अच्छा चलो कोई बात नहीं है तो ये देखिए आप तो कित्ता हो गया दस किलो है बाबा पूरा कुछ एक आद आप जादे अलग से डाज़े करें एक किलो डाल दिया है अरे वा ना मताईए अपना रोहित रोहित सोनकर ठीक अच्छा ये बताओ पैसे के लिए आप आप आते जाते देखिए नहीं हम तो अच्छा आप यहीं मिलेंगे ना अच्छा ठीक लेकिन एक बात याद रखो हम का लईवे आउ लोगों का सौप दीन हो कि बाबा आमे तो उनसे पैसा लई लीन हो नहीं इसलिए अगर मादीजी आपने नहीं मांगा हो मेरे दिमाग से उटर गया हमने डिगरी कादेश वाले मालूम का करत रहे हैं जब उनका तलब लगत रही तो कहीं अच्छा बेकूब बाबा है पकड़ो ओ बाबा लई गए अगर आपने नहीं मांगा मेरे जिमाग सुटर गया एक अपते के बाद मांगिएगा रोही जी तो मैं नहीं दे पाऊंगा कोई बात नहीं नहीं बात है आप पैसा लगा के लागते हैं ना चलिये साहब ठीक है रोही जी वाद फूरी दुनिया देखे रोही स्वान तक अपना नाम बोलो सत्तिन सुनकर सत्तिन सुनकर हाँ जोर से बोलो मर्दान की आवाज में और ये बीच वारे काहे रही जाए नाम अभी सेख सुनकर जाए ठीक है साहब नुकसान तो भरे आपको लगता होगा लेकिन यशाई कहीं ने कहीं से फाइदा होगा आप कभी सोच आपको ठीक है वो गाड़ी मेरी खड़ी है अब गाड़ी लेकर आएंगे इसका लादेंगे दस केडों है आए आए अच्छी बाव जय श्रीराम जय श्री नाम जय खोष्व बोला कैसा भर्जया स्रीव आज